आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें प्रश्न दिया हुआ है कि निम्नलिखित निम्नलिखित में जो कि भौतिक व रासायनिक परिवर्तनों को कारण सहित वर्गीकृत कीजिए। चारकोल का जलना, देखिए चारकोल जो है, चारकोल का जलना हमें कहा है, इसको हमें बताना है कि ये जो कि भौतिक है या रासायनिक परिवर्तन है। सबसे पहली बात कि भौतिक परिवर्तन ऐसा परिवर्तन जिसमें पदार्थ के आकार, रंग, आकृति में परिवर्तन होता है, तो वो जो कि भौतिक परिवर्तन कहलाता है। जैसे कि कपड़े का फटना, कपड़ा फटा तो वो तो रहेगा कपड़ा ही, लेकिन आकार परिवर्तित हो गया। उसी तरीके से रासायनिक परिवर्तन ऐसा परिवर्तन जिसमें पदार्थ पूर्णतया किसी अन्य पदार्थ में परिवर्तित हो जाता है, अर्थात नया पदार्थ बनता है, तो वो जो कि रासायनिक परिवर्तन कहलाता है। जैसे कि दूध का दही में बदलना, तो क्या दही से दूध बन सकता है? नहीं बन सकता है। तो अब यहाँ पर हम बात करें कि चारकोल, देखिए यहाँ पर हमें क्या दिया हुआ है, चारकोल का जलना। तो इसको अगर हम बात करें कि ये जो कि क्या हो जाएगा, तो चारकोल अगर जलेगा तो चारकोल के जलने के बाद इसके रासायनिक गुण व मूल संगठन बदल जाएगा, अर्थात यहाँ पे चारकोल जल के कोई नया पदार्थ बनाएगा, तो क्या वहां से चारकोल मिल सकता है? नहीं मिल सकता। तो यहाँ पर अगर देखें कि ये जो कि क्या हो जाएगा, एक रासायनिक, रासायनिक जो है परिवर्तन, परिवर्तन जो है हो जाएगा। तो ये जो कि क्या है, ये जो कि एक रासायनिक जो है, रासायनिक परिवर्तन जो कि हो जाएगा, और यही जो कि यहाँ से इस प्रश्न का जो कि क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। चलिए अब समझते हैं यहाँ पर कि ये जो कि रासायनिक परिवर्तन जो है कैसे हो गया। चलिए देखिए, सबसे पहली बात कि चारकोल जलने पर, चारकोल जलने, जलने पर, जलने पर जो कि क्या होगा, जलने पर इसके जो कि रासायनिक गुण, इसके जो है चारकोल जलने के पश्चात जो कि इसके रासायनिक गुण, रासायनिक गुण जो है वह, वह इसका जो मूल संकट, संगठन है, मूल संगठन, मूल संगठन वो जो है बदल जाता है, मूल संगठन बदल जाता है। अर्थात कहने का तात्पर्य यह है कि यहाँ पर जो कि क्या होता है, नया पदार्थ जल के राख ही हो जाएगा। तो यहाँ पर अगर देखें कि कोई नया पदार्थ जो कि निर्मित होगा और वो जो कि वहाँ से क्या हम पूरा चारकोल को प्राप्त कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर हम देखें कि ये जो कि कोई नया, नया पदार्थ जो है निर्मित होगा और इसलिए हम कह सकते हैं कि ये जो कि हमारा क्या हो जाएगा, एक रासायनिक परिवर्तन हो जाएगा और यही जो है यहाँ से इस प्रश्न का उत्तर होगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।